नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, JRF hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इससे पहले इकाई चार पढ़ रहे थे, अपना वैचारिक पृष्ठभूमि, और इससे इसके अलावा और भी हमने बहुत सारे अपने लेक्चर्स Hindi Sahitya warta चैनल में उपलब्ध करवाए हैं यूजीसी नेट हिंदी के रिगार्डिंग, और साथ ही साथ पेपर वन से लेकर भी हमने एक श्रृंखला तैयार की है जो आपका फर्स्ट पेपर के रिगार्डिंग है, जिसमें हम मेनली पाँच दस क्वेश्चंस को लगातार आपके बीच में लाते रहते हैं। तो अभी हमने आज से ये एक शुरुआत की है कि आपके लिए जो अब पेपर जैसे जैसे नज़दीक आता जा रहा है तो बीच बीच में हम इस तरीके से मॉक टेस्ट भी आपके लिए लाते रहेंगे, क्योंकि आप देखते हैं कि Pyqs और आपके मॉक टेस्ट बहुत ज़्यादा अहम रोल अदा करते हैं आपकी परीक्षा से पहले, क्योंकि इस तरीके से आपको एक तरीके से थोड़ा सा ये हो जाता है, आइडिया हो जाता है कि किस तरीके का पेपर पूछा जाता है और कौन सी चीज़ें प्रीवियस ईयर पेपर में पूछी गई हैं। तो लगभग ऐसे ही प्रश्न हमने थोड़े से यहाँ पर रखने की कोशिश की है और लगातार हम इनको डे बाय डे बढ़ाते जाएंगे, इनकी संख्या भी। आज मेनली हमने इसमें बहुत ही कम प्रश्न आपके बीच में रखे हैं, थोड़ा सा सिर्फ और सिर्फ ये बताने के लिए कि किस तरीके के जो प्रश्न हैं यूजीसी नेट में लगातार अब पूछे जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, और सबसे पहले हम इस मॉक टेस्ट में जो पहला प्रश्न हमने रखा है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, पहले आप देखते थे कि यूजीसी नेट के पेपर में, खासकर जो हिंदी का पेपर है हमारा, देखिए उसमें आप देखते थे कि जब पुराना वाला जो पैटर्न था उसमें आपको लगभग पंद्रह या बीस क्वेश्चन इस तरीके से पूछे जाते थे जो स्थापना और तर्क वाले होते थे। लेकिन अब जो स्थापना और तर्क वाले जो प्रश्न हैं वो बहुत कम पूछे जाते हैं। दूसरे जो प्रश्न हैं देखिए, आपको कूट वाले प्रश्न ज़्यादा पूछे जा रहे हैं कि कौन सी दो रचनाएं पूछ दी जाती हैं कि ये हैं या नहीं हैं, या जो संगत असंगत कथन जो बताए जाते हैं कि ये आपको किसी भी या तो रचना के बारे में दे दिए जाएंगे या साहित्यकार के बारे में दे दिए जाएंगे, इस तरीके के जो प्रश्न हैं ये ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। हालांकि फिर भी हमने स्थापना और तर्क वाला एक प्रश्न यहाँ पर आपके बीच में रख दिया है। और यहाँ पर देखिए प्रश्न क्या कह रहा है कि दलित चिंतन और साहित्य में अभिव्यक्त जो मनुष्य है वो गांधी का हरिजन है, और तर्क ये देते हैं क्योंकि दलित साहित्य में मुख्यतः बाबा साहेब अंबेडकर के सामाजिक राजनीतिक चिंतन को अपनाया गया है। तो अगर आपने देखा होगा कि अभी रिसेंटली हमने अंबेडकरवाद के बारे में पढ़ा था, अगर आपने वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो हमारी जो वैचारिक पृष्ठभूमि वाला लेक्चर है देखिए, इसमें हमने गांधी दर्शन को बारे में जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो डिस्कस कर ली हैं, अंबेडकर दर्शन के बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हमने पढ़ ली थी पॉइंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एक बार आप उस लेक्चर्स को देखिए तो ये वाला प्रश्न आपके लिए ईजी हो जाएगा। देखिए, दलित चिंतन और साहित्य में जो अभिव्यक्त मनुष्य है वो गांधी का हरिजन है। तो ये बात क्या है, ये आपका बिल्कुल गलत जो असर्शन यहाँ पर दिया गया है, अभिकथन जो है ये गलत है। क्यों? क्योंकि जो दलित चिंतन और साहित्य में अभिव्यक्त मनुष्य है वो गांधी का हरिजन ही नहीं है। आपने देखा होगा कि दलित विमर्श में या अंबेडकर दर्शन में आपका कौन किस चीज़ को बताया गया है कि दलित क्या है आपका, हर वो इंसान चाहे वो किसी भी वर्ग से क्यों ना हो, अगर वो दबा और कुचला जा रहा है तो it means वो क्या है आपका दलित है। उसमें सिर्फ और सिर्फ हरिजन ही नहीं है जो महात्मा गांधी का हरिजन है, ठीक है। तो ये चीज़ क्या अपने आप में गलत है। और तर्क देखिए क्या दिया हुआ है, इसमें कहा है कि दलित साहित्य में मुख्यतः जो बाबा साहिब अंबेडकर हैं उनके जो सामाजिक राजनीतिक चिंतन को अपनाया गया है। तो ये बात बिल्कुल सही है। यहाँ पर जब हमने बाबा साहिब अंबेडकर के बारे में पढ़ा था, है ना, दलित सॉरी आपका अंबेडकर दर्शन में, तो वहाँ पर हमने इस चीज़ को अच्छे तरीके से डिस्कस किया हुआ है कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो राजनीति के संबंध में इनका क्या मानना था और आपका सामाजिक जीवन के प्रति इनकी क्या धारणा थी और राष्ट्रहित के जो कार्य हैं अंबेडकर के, अम्बेडकरवादियों के, ये सारी चीज़ें हमने उसमें डिस्कस की हुई हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका जो सही उत्तर क्या होगा आपका, ए गलत और आर सही। तो इस तरीके से बिल्कुल आपने कंसेप्चुअल तरीके से पढ़ने की ज़रूरत है आपको। लेकिन अब समय हमारे पास कम है तो जितने भी आपके टॉपिक्स हैं, नौ दस यूनिट हैं हमारे, उन सबको आप चलते चलते कवर अप करने की कोशिश करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। और इसके साथ ही साथ आपने देखा होगा कि जो उपन्यास वाला हमारा पोर्शन है वहाँ से बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर हमने एनालाइज किया है, देखिए पीछे वाले पेपर को किया होगा आपने, अगर नहीं किया है तो आप इसके ऊपर भी हमारा एक कंप्लीट लेक्चर बना हुआ है कि जो प्रीवियस ईयर अभी जून वाला जो ट्वेंटी ट्वेंटी का पेपर हुआ था, हालांकि जो दिसंबर नवंबर में हुआ था, उसमें किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे और अधिकतर जो प्रश्न कहाँ से पूछे गए थे, इस पर हमने कंप्लीट लेक्चर तैयार किया हुआ है। और उसमें हम देखते हैं कि जो उपन्यास वाला है आपका, वहाँ से बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे गए हैं। तो उपन्यास के ऊपर भी हमने लगभग लगभग कंप्लीट हमारे उपन्यास हैं, कुछ एक उपन्यास रह गए हैं, लेकिन फिर भी जो जो उपन्यास हमने करवाए थे वहाँ से प्रीवियस ईयर पेपर में भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आए थे और उनसे रिलेटेड जो अन्य प्रश्न बनते हैं वो भी हमने डिस्कस किए हुए हैं। तो एक बार आप उपन्यासों को ज़्यादा पढ़ें क्योंकि वहाँ से प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादा थी। आपके नाटक हैं वहाँ से प्रश्न ज़्यादा बन सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या यहाँ पर दो है। देखिए, लोक प्रचलन की दृष्टि से हिंदी भाषा की हिंदी की सबसे बड़ी बोली कौन है? तो दोस्तों ये वाला प्रश्न इसलिए यहाँ पर रखा गया है, आपने देखा होगा कि जो आपका जो यूजीसी नेट की परीक्षा है, देखिए बोली से लेकर के आपका जो बोली वाला है, भाषा वाला जो पोर्शन है, यहाँ से हर बार परीक्षा में एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है। या तो किसी का बोली क्षेत्र पूछा जाता है, या इनका विकास क्रम पूछा जाता है, या फिर कौन सी आपकी पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, मतलब उपभाषा के अंतर्गत कौन सी बोली आती है। ये चीज़ें आपको आप देखेंगे जब अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर को एनालाइज करेंगे तो यहाँ से प्रश्न ज़रूर पूछा जाता है, हर बार पूछा जाता है। तो मैंने थोड़ा सा हट के यहाँ पर प्रश्न रखा है कि आपका जो लोक प्रचलन है, देखिए उसकी दृष्टि से हिंदी की सबसे बड़ी बोली कौन सी है। तो खड़ी बोली है, मैथिली है, भोजपुरी है या फिर अवधी है। प्रमुख बोलियां हैं देखिए, है ना, जो भी महत्वपूर्ण है उन अठारह बोलियों का मिश्रण है आपका हिंदी, और उसमें से जो सबसे ज़्यादा बोली जाती है देखिए वो कौन सी आपकी भोजपुरी है। ठीक है, आप देखेंगे मॉरिशस, फिजी है ना, तो वहाँ पर इसका भी प्रचार बोली का ज़्यादातर इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो सबसे अधिक बोली जाने वाली बोली कौन सी आपकी भोजपुरी है। और भोजपुरी का जो शेक्सपियर किसको कहा जाता है, भिखारी ठाकुर को कहा जाता है। देखिए ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, कई बार इसको परीक्षा में पूछा जाता है। अभी आप देखेंगे अगर आपने यूज इधर एचपी यूनिवर्सिटी का जो पेपर हुआ था हिमाचल प्रदेश पीएचडी का एंट्रेंस, वहाँ पर इस प्रश्न को रखा गया था कि आपका जो भोजपुरी का जो ठाकुर या शेक्सपियर किसको कहा जाता है, तो ये भिखारी ठाकुर थे आपके। ठीक है, तो ये इसका सही उत्तर होगा आपका भोजपुरी। खड़ी बोली, मैथिली और अवधी ये किसके अंतर्गत आती हैं, इसके बारे में भी आपको थोड़ी थोड़ी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। और हमारे जो पाठ्यक्रम में शामिल है देखिए अवधी और आपका खड़ी बोली और ब्रज, तो इनकी जो विशेषताएं हैं, इनके जो बोली क्षेत्र हैं वो आप देख लें। इसके ऊपर हमने कंप्लीट लेक्चर तैयार किया हुआ है हमारा यूनिट एक में। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तीन है। देखिए क्रम से रखने को कहा गया है यहाँ पर, तो क्रमानुसार जो आपके इतिहास ग्रंथ है, देखिए साहित्य इतिहास ग्रंथ हैं, इनको बोला गया है यहाँ पर आपने क्रमानुसार रखना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर हिंदी साहित्य का अतीत है, हिंदी भाषा एवं साहित्य है, हिंदी काव्यधारा है और हिंदी साहित्य का आदिकाल है। तो देखिए इसका सही क्रम कौन सा है, तो सबसे पहले इसमें अगर हम देखेंगे तो सबसे पहले आ जाएगा आपका हिंदी भाषा एवं साहित्य। तो ये किसने लिखा था, ये थे आपके श्याम सुंदर दास जी ने 1930 में इसको लिखा था। अगर हम बात करें देखिए हिंदी काव्यधारा की, तो राहुल सांकृत्यायन का ये ग्रंथ है, ये इन्होंने उन्नीस सौ चौवालीस में लिखा था। ठीक है, और हिंदी साहित्य का जो आदिकाल है देखिए ये किसने लिखा था, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी ने 1952 में लिखा था। ठीक है, अगर अब बात करें देखिए हिंदी साहित्य का जो अतीत है देखिए ये किसका है, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र का है और इन्होंने 1960 में इसको लिखा था। तो विकल्प नंबर डी इसका या चार जो विकल्प है ये इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो क्रमानुसार एक तो आपका स्थापना और तर्क, ये अब थोड़े से हालांकि कम हुए, लेकिन फिर भी पांच प्रश्न बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। आपको साहित्य इतिहास के बारे में पढ़ना है, आपको जो प्रमुख इतिहासकार हैं या प्रमुख साहित्यकार हैं, प्रमुख जो कवि हैं, उनको क्रमानुसार रखने को कहा जा सकता है ना। प्रमुख वाद हैं, चाहे आपका जैसे आधुनिकतावाद हो गया, उत्तराधुनिकतावाद हो गया, इनमें से कौन सा पहला था, विखंडनवाद आ गया, संरचनावाद आ गया। फिर आपके अगर दूसरे हिंदी साहित्य में देखें जैसे आपका प्रगतिवाद आ गया, प्रयोगवाद आ गया, इनको भी क्रमानुसार लगाने को कई बार पूछा जाता है। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें याद रखना बहुत ज़रूरी है। चलिए प्रश्न नंबर चार देख लेते हैं कौन सा है यहाँ पर। तो देखिए पहले ये कहते हैं कि वस्तुतः वे पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने आचार्य शुक्ल की अनेक धारणाओं और भावनाओं को चुनौती देते हुए उन्हें सबल प्रमाणों के आधार पर खंडित किया। यह कथन किसका किसके लिए है?
तो देखिए यहाँ पर बात यह की गई है कि आप जे आपके जो रामचंद्र शुक्ल हैं उनको सबसे पहले प्रमाणिक आधार पर किसने उनका खंडन किया है। तो ये वाला साहस एक ही व्यक्ति ने प्रमुखता से किया है, हालांकि औरों ने भी किया है, लेकिन जो प्रमुख रूप से माना जाता है वो कौन से हैं आपके, वो हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। ये चीज़ आपको पहले पता होनी चाहिए। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। आप देखिए दो वो लोगों ने कहा है। अब एक चीज़ तो हमें क्लियर हो गई कि किस किसके लिए कहा गया है ये, हजारी प्रसाद द्विवेदी के लिए। तो दो के दो जो लास्ट वाले विकल्प हैं ये तो नहीं होंगे, ठीक है। तो अब ये कहा किसने है, देखिए, तो ये कहा है आपका गणपति चंद्र गुप्त जी ने। तो गणपति चंद्र गुप्त का ये मानना है हजारी प्रसाद द्विवेदी के संबंध में कि वे पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने शुक्ल की अनेक धारणाओं और भावनाओं को चुनौती दी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आपका यहाँ पर कथन है। देखिए इसको हो सकता है परीक्षा में पूछे जाए तो आप इसको एक तरीके से याद ही कर लें तो ज़्यादा बेटर है। थोड़ा सा इसको अपने माइंड में बिठा लें कि शुक्ल के बारे में जो गणपति चंद्रगुप्त है देखिए इन्होंने कहा था। और गणपति चंद्रगुप्त का जो कौन सा इनका प्रमुख इतिहास ग्रंथ इन्होंने लिखा है, देखिए साहित्य इतिहास ग्रंथ, ठीक है, कौन सा है इनका, तो वो है आपका हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास, ठीक है। चलिए आगे हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पाँच है। यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है कि आपका जो दोहा कोश है, हालांकि दो कोश हो गया है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। दोहा कोश का संपादन डॉक्टर प्रबोध चंद्र बागची ने किया। इसमें किन तीन कवियों के दोहे संग्रहित हैं? तो देखिए दो चीज़ें मैंने आपकी यहाँ पर क्लियर करवा दी ऐसे ही प्रश्न से ही कि दोहा कोश का संपादन किसने किया था, डॉक्टर प्रबोध चंद्र बागची ने, ठीक है। और इसमें किन तीन कवियों के दोहे संग्रहित हैं, ठीक है। तो देखिए तीन कवियों के दोहे इसमें संग्रहित हैं, तो आपके जो सिद्धों में आते हैं, ठीक है। तो सिद्धों की संख्या कितनी मानी जाती है, चौरासी, ये तो आपको पता ही होगा। और राहुल सांकृत्यायन ने कितनी मानी है, चौरासी ही मानी है। इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कंफ्यूज करने के लिए। ये हालांकि आपको छोटा प्रश्न लग रहा है, लेकिन आपने अभी जून 2020 का जो पेपर है वो दिया होगा, तो वहां पर आपने देखा है कि शुक्ल ने नाथों की संख्या कितनी मानी है, ठीक है। तो देखिए ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, कई बार हमें कंफ्यूज कर जाती हैं, तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है। और पंचविडाल में कौन सी चीज़ें शामिल इन्होंने नहीं की थी, हालांकि कितनी ही बार आपने कातर पर पंचविडाल पढ़ी होगी और परीक्षा में आप उसी प्रश्न को गलत करके आए हुए हैं, ठीक है। तो इसलिए महत्वपूर्ण जो चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं, उनको याद रखना बहुत ज़रूरी है। और लास्ट के टाइम में हम सब लोगों को यही चीज़ करनी है कि जो चीज़ हमने पहले पढ़ ली है उसको अच्छे तरीके से रिवाइज़ करना है। उसका रिवीजन जब करेंगे तभी हमारी जो हमने जो बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली हैं वो तभी याद रहेंगी। अदरवाइज़ तो ऐसा हो जाएगा कि आपने पहले बहुत कुछ पढ़ा है लेकिन आगे आपने आगे दौड़ पीछे चौड़ वाली बात वो हो जाएगी। तो इसलिए अब समय है सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करने का। जैसे ही हमारे पास एग्जाम की डेट आ जाएगी तो हम उस तरीके से स्ट्रेटेजी बना लें तो ज़्यादा बेनिफिशियल हमारे लिए होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए दोहाकोश का संपादन डॉक्टर प्रबोध चंद्र बागची ने किया और इसमें तीन कवियों के दोहे संग्रहित हैं, आपके सरप्पा हैं, तिलोप्पा हैं और कन्हप्पा हैं। तो इन तीन कवियों के जो दोहे हैं इसमें संग्रहित किए गए हैं और इनका समय कब था ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या छः है। देखिए शंकराचार्य के बाद इतना प्रभावशाली और इतना महिमान्वित भारतवर्ष में दूसरा नहीं हुआ, ठीक है।
तो ये वाला कथन देखिए किसके संदर्भ में कहा गया है, एक बार फिर से देखिए, शंकराचार्य के बाद इतना प्रभावशाली और इतना महामान्वित भारतवर्ष में दूसरा नहीं हुआ। तो किसके संबंध में है ये बात? गोरखनाथ के संबंध में। दो चीजें अपने आप में क्लियर हो रही ना, ठीक है। हो सकता है इस तरीके से ही प्रश्न पूछा जाए कि यह कथन किसके संबंध में किसने कहा है, ठीक है। तो गोरखनाथ के संबंध में किसने कहा है, ये देखिए, ये कहा है आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। तो पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल का जिक्र जरूर होता है जब भी आप गोरखनाथ की बात करेंगे कि गोरखवाणी के नाम से इन्होंने इनके जो चीज़, इनके जो कृतियाँ हैं उनको संकलित किया है, ठीक है। और रामचंद्र शुक्ल को आप तो छोड़ ही नहीं सकते, है ना। हिंदी साहित्य का सेंटा क्लॉज इनको कहा जाता है कि ऐसी कोई भी विधा नहीं है जो इनको इन्होंने छोड़ी नहीं है, ठीक है। सबसे बड़े आलोचक के रूप में ये उभरे हैं। और डॉक्टर नगेंद्र भी हिंदी साहित्य इतिहास में एक अपना अलग नाम रखते ही हैं। तो हिंदी साहित्य का इतिहास इन्होंने जो डॉक्टर हरदयाल सिंह के साथ संपादित पुस्तक की है, उससे भी बहुत ज़्यादा प्रश्न कई बार पूछे जाते हैं। तो आप जो है नगेंद्र के इतिहास को भी ज़रूर थोड़ा बहुत फोकस कर लें तो ज़्यादा बेनिफिट आपके लिए रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या सात है। देखिए, तू मोहब्बत का दावा करता है और तुझे इतनी भी खबर नहीं कि मजबूत इरादा और मोहब्बत के रास्ते की पहली मंजिल है। आ, तो ये देखिए किसका कथन है ये, यह कथन किस कहानी का है। तू मोहब्बत का दावा करता है और तुझे इतनी भी खबर नहीं कि मजबूत इरादा मोहब्बत के रास्ते की पहली मंजिल है। तो ये वाला कथन जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कथन है ये, और किस कहानी से है देखिए, ये है आपका जो मुंशी प्रेमचंद की प्रसिद्ध कहानी है दुनिया का सबसे अनमोल रतन। और दुनिया का सबसे अनमोल रतन कहानी हमने आपको प्लेलिस्ट में भी रख दी है, इकाई सात जो हमारी हिंदी कहानी है। हालांकि कहानियों को हमने उतना ज़्यादा टच भी नहीं किया है, कहानियाँ आप चाहें तो लगातार पढ़ते ही रहें और इनके जो प्रमुख पात्र हैं और इनके जो कथन हैं उनको थोड़ा सा आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा, यहाँ से इस तरीके से ही प्रश्न बन सकता है, ठीक है। तो देखिए दुनिया का सबसे अनमोल रतन कहानी का ये कथन किसका है और किसने किसको कहा है, इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये वाला कथन आप देखते हैं कि दिलफिगार और दिलफरेब जो दो महत्वपूर्ण नाम हैं आपके दुनिया का सबसे अनमोल रतन कहानी में, ठीक है। जो दिल फिगार है देखिए, जो प्रेमी है, जब वो आत्महत्या करने की सोचता है पहाड़ी से नीचे गिरकर, तो उस वक्त जो फरिश्ता है ना वहाँ पर आता है जिब्रील, ठीक है, तो वो उसको क्या कहता है, उसका ये कथन है दिल फिगार के लिए कि तू आत्महत्या क्यों कर रहा है, या तुझे इतनी भी खबर नहीं है कि मजबूत इरादा इरादा जो क्या है वो मोहब्बत के रास्ते की पहली मंजिल है, ठीक है। तो उससे प्रभावित होकर वो दोबारा क्या है भारत देश की ओर जाता है, जब वो कहता है कि तू वहाँ जा जहाँ पर तुझे दुनिया की सबसे अनमोल चीज़ मिलेगी, ठीक है। तो ये विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए भोलानाथ और श्यामा किस कृति के पात्र हैं, ठीक है। तो आपका जो कथेतर गद्य है देखिए वहाँ से हमने ये प्रश्न रखे हुए हैं, ये वाला प्रश्न रखा है कि भोलानाथ और श्यामा किस कृति के पात्र हैं। तो एक तो आपका भोलाराम का जीव हरिशंकर परसाई की है ना, व्यंग्यात्मक कृति है ये, तो इसका है। यहाँ पर भोलाराम का जीव ही है, जो आपकी भोलाराम की, भोलाराम का जीव है देखिए रचना, उसमें जो पात्र का नाम क्या है, भोलाराम का जीव ही है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ भोलानाथ पूछा है, भोला राम नहीं, ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, इसीलिए इस रचना को मैंने यहाँ पर रख दिया था। नेक्स्ट है श्यामा किस कृति के पात्र हैं, तो ये है आपके देखिए क्या भूलूं क्या याद करूं, और क्या भूलूं क्या याद करूं बच्चन सिंह की प्रसिद्ध जो आत्मकथा मानी जाती है, और इसको कितने भागों में विभाजित किया है, चार भाग हैं इसके, कौन कौन से हैं ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और इनका क्रम अनुसार भी इनका पूछा जाता है कि इनका कालक्रम क्या है, वो भी आपको सही तरीके से रखना आना चाहिए, ठीक है। तो जो भोलानाथ और श्यामा है इनका लेखक से क्या संबंध है, ये चीज़ भी आप ज़रूर पढ़िएगा कि ये क्या इनका संबंध है लेखक के साथ। यहाँ पर मैं इसलिए नहीं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि अगर ये चीज़ मैंने बता दी तो आपके लिए थोड़ा सा जो काम है वो कम हो जाएगा, तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से उनको पढ़ के जाइएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या नौ है। देखिए यहाँ पर असंगत कथन बताइए। तो देखिए असंगत कथन कौन सा है, तो सर्वप्रथम वामन ने रीति शब्द का प्रयोग करते हुए इसका स्पष्ट लक्षण बताया, तो बिल्कुल सही बात है, ठीक है। भामा ने रीति का विवेचन काव्य भेद के अंतर्गत किया, तो ये भी क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट आता है भरत मुनि ने रीति के लिए काव्य मार्ग का प्रयोग किया है, जो काव्य मार्ग शब्द है, तो ये क्या है, गलत है। तो जो आपके भरत मुनि है देखिए इन्होंने क्या किया था, आपका प्रवृत्ति, ठीक है, इस शब्द का प्रयोग इन्होंने किया है, प्रवृत्ति शब्द का, किसके लिए, रीति के लिए, तो काव्य मार्ग इन्होंने नहीं किया है। ये वाला कथन अपने आप में ही गलत हो जाएगा। नेक्स्ट जो कथन है देखिए, वामन ने रीति को काव्यात्मा घोषित किया, तो मैंने पहले ही कहा कि आपको इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, और यही देखिए असंगत कथन, आपको दो तीन कथन है यहाँ पर रख दिए जाएंगे, नीचे कूट में हालांकि ये पूछा जाता है, दो होते हैं दो नहीं होते हैं, यहाँ पर मैंने सिंपली एक ही रखा था कि कौन सा इसमें से गलत है। तो वामन ने रीति को काव्यात्मा घोषित किया है, ये तो हम सब जानते हैं, रीति आत्मा से काव्य है ना, तो ये इन्होंने कहा है। इनकी जो प्रमुख पंक्ति भी है ये कई बार परीक्षा में इसको भी पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। चलिए अभी का आखिरी प्रश्न देख लेते हैं कि कौन सा प्रश्न है। यहाँ पर देखिए उपन्यास से हमने एक और प्रश्न रखा है आपके लिए कि जगदीश चंद्र के उपन्यास धरती धन अपना, एक तो ये बात याद रखना कि धरती धन अपना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण उपन्यास है और हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है और इसको हमने अच्छे से डिस्कस भी किया हुआ है। इसके प्रमुख पात्र कौन कौन से हैं, प्रमुख कथन कौन से हैं इसमें, है ना, कहाँ की इसमें कथा है और ये किस तरीके का उपन्यास है। तो दलित जीवन पर आधारित उपन्यास है, तो इसका विस्तार किस उपन्यास में हुआ है। आप देखते हैं कि जो आपके जो जगदीश चंद्र हैं उनके लगभग एक टुंडा लाट है इनका, देखिए यहाँ पर हालांकि विकल्प में हमने रखा है, इसका भी विस्तार है कोई ना कोई उपन्यास। तो इस तरीके से एक उपन्यास से दूसरे उपन्यास में इन्होंने उसी उपन्यास का एक तरीके से विस्तार किया है। तो यहाँ पर धरती धन्ना अपना का विस्तार पूछा है कि किस में हुआ है, तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो आपका वो कौन सा है, नरक कुंड में वास है। तो विकल्प नंबर चार इसका क्या है, बिल्कुल सही उत्तर होगा, ठीक है। तो जो आपका ज़मीन अपनी तो थी, देखिए ये भी दलित जीवन पर आधारित उपन्यास इनका माना जाता है। और जो आपका नरक कुंड में वास उपन्यास है देखिए 1994 में है और इसको माना जाता है धरती धन अपना का विस्तार। और धरती धन अपना जो उपन्यास कब लिखा गया था, ये उन्नीस सौ बहत्तर में लिखा गया था और पंजाब के जो ग्रामीण दलित जीवन पर आधारित ये उपन्यास इनका माना जाता है, है ना। और जगदीश चंद्र जो आपके किस तरीके के उपन्यासकार हैं, ये आपके प्रगतिवादी उपन्यासकार माने जाते हैं। तो ये थे आज के लगभग दस प्रश्न, जिनसे बहुत सारे और प्रश्नों की संभावना बन जाती है आपके बनने की। इस तरीके से आपने जो भी आपकी परीक्षा होने जा रही है कि उसमें किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, उसी तरीके से उसी पैटर्न से आपने याद करते जाना है, तो आपके लिए ज़्यादा वो बेनिफिशियल होने वाला है। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये प्रश्न अच्छे लगे हों तो एक बार अपने दोस्तों के बीच में इनको शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर पहुंचती रहे। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।